नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top में। मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। जदयू की सरकार जब से बिहार में बनी है 2005 से ही लगातार बिहार को विशेष राज्य की दर्जा दिलाने की मांग करती रही है। आपको बता दें, nitish kumar कई बार इस मसले को केंद्र सरकार के सामने रख चुकी है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। 2015 में आपने देखा होगा कि किस तरह से बीजेपी के हट करके लालू प्रसाद यादव के साथ गठबंधन बनाए थे और लगातार कांग्रेस पर हमलावर रही है। इसको लेकर के कांग्रेस बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दे रही है। वहीं जब बीजेपी से हट करके लालू यादव के साथ सरकार बनाई तो तब भी बिहार में विशेष राज्य को लेकर के लगातार मुहिम चला था और सिग्नेचर अभियान भी चलाया गया था। लेकिन अब nitish kumar की पार्टी जदयू की ओर से कहा जा रहा है कि अब हम विशेष राज्य का दर्जा जो मांगा जा रहा हम नहीं मांगेंगे, मांगते मांगते थक गए। क्या है पूरा मामला, क्या है पूरी खबर, हम आपको विस्तार से बताते हैं। बिहार के दो सत्ता प्रमुख साझेदार दल हैं, बीजेपी और जेडीयू की बात करें तो दोनों के बीच लगातार तल्खी बढ़ती जा रही है। एक दिन पहले nitish kumar ने जातिगत जनगणना पर केंद्र सरकार और बीजेपी के खिलाफ खुलकर हमला बोला था। आज उनकी पार्टी ने ऐलान कर दिया कि अब केंद्र की मोदी सरकार से बिहार के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग नहीं करेंगे। कहा गया कि अब कितना मांग करें, मांग करते करते थक गए, कोई सुनवाई नहीं हो रही है। जाहिर है बीजेपी और जेडीयू के बीच गठबंधन की एक और गांठ खुल गई है। साथ ही आपको बताते चलें कि nitish kumar की कोर कमेटी के सदस्य और बिहार सरकार में योजना विकास और ऊर्जा विभाग के मंत्री विजेंद्र यादव ने आज ऐलान कर दिया। पटना में पत्रकारों से बात करते हुए विजेंद्र यादव ने कहा, विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग करते करते हम थक गए। केंद्र सरकार से विशेष राज्य के दर्जा को लेकर कमेटी का गठन किया गया था, जिसकी रिपोर्ट भी आई, लेकिन उसके बाद कोई फैसला नहीं हुआ। अब हम कितना मांग करें। तो ये तमाम जो बातें कही गई है ये विजेंद्र यादव के द्वारा की गई, जो कि जदयू के कद्दावर नेता कहे जाते हैं। आपको बता दें कि विजेंद्र यादव ने साथ ही कहा है, ये विजेंद्र यादव ने मांग किया है कि उनकी एक मांग करने की सीमा होती है, हम लोग लगातार मांग कर रहे हैं, अब कितने दिन अनवरत यही किया जाए, अब हम लोग अपना काम कर रहे हैं। वैसे विजेंद्र यादव ने यह भी कहा है कि उनकी पार्टी और सरकार केंद्र सरकार से यह मांग करती रहेगी कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए और बिहार को विशेष मदद मिलनी चाहिए। बिहार को सभी क्षेत्रों में विशेष मदद की ज़रूरत है, इसलिए विशेष मदद मिलनी चाहिए। केंद्र को कोई भी सरकार हो, लेकिन ये मांग बिहार से उठता रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि बीते दिनों से लगातार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की जो मुहिम चल रही थी, मुहिम छिड़ी थी, लेकिन अब कुछ दिनों से ये मामला शांत हो गया था। लगातार विपक्षी दलों द्वारा ये कहा जा रहा था कि जब से nitish kumar बीजेपी के साथ गए हैं तब से मांग उनका ठंडा पड़ गया है और जब से बिहार।
भारत में केंद्र सरकार बीजेपी आई है तब से nitish kumar ये मांग नहीं कर रहे हैं। वहीं आपको साथ ही बता दें कि 2005 में बिहार से nitish kumar की सरकार आई थी, तब से ही nitish kumar bihar के लिए विशेष दर्जे की मांग कर रहे हैं। 2010 के विधानसभा चुनाव के बाद तो उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि जो भी पार्टी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देगी वे उसका समर्थन कर देंगे। उस वक्त nitish kumar bihar के बीजेपी के साथ चुनाव लड़े थे, जबकि केंद्र में मनमोहन सिंह की यूपीए सरकार थी। nitish kumar ने इशारा कर दिया था कि अगर केंद्र में केंद्र की कांग्रेस सरकार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे दे तो वो कांग्रेस के साथ जाने को तैयार हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से लगातार nitish kumar बीते दिनों से बिहार को विशेष राज्य की दर्जा दिलाने की लगातार मांग कर रहे थे, लेकिन बीते दिनों से विपक्षी पार्टी द्वारा लगातार ये कहा जा रहा है nitish kumar अब शांत हो गए हैं। हालांकि आपको बता दें 2013 में केंद्र की तत्कालीन मनमोहन सरकार ने बिहार समेत देश के कुछ दूसरे राज्यों द्वारा विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर विचार के लिए रघुराम राजन कमेटी का गठन किया था। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में माना है कि बिहार देश में उड़ीसा के बाद सबसे पिछड़ा राज्य है, लेकिन रघुराम राजन कमेटी ने किसी भी राज्य को विशेष दर्जा देने का प्रावधान खत्म करने की सिफारिश कर दी थी। ये वो दौर था जब nitish kumar narendra modi को सांप्रदायिक करार देकर बीजेपी से नाता तोड़ चुके थे और बिहार में अकेले सरकार चला रहे थे। रघुराम राजन कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद जदयू के प्रदेश कार्यालय में ढोल नगाड़ा बजाकर जश्न मनाया गया था। बाद में पता चला कि इस कमेटी ने तो विशेष राज्य का दर्जा देने की सिफारिश ही नहीं की है। और आगे आपको बताते चलें कि nitish kumar के खास मंत्री विजेंद्र यादव ने बयान के बाद फिर से इस बात का संकेत मिला है कि जदयू और बीजेपी के बीच दूरी बढ़ती जा रही है। एक दिन पहले nitish kumar के जातिगत जनगणना को लेकर बीजेपी के खिलाफ काफ़ी तल्ख तेवर दिखाए थे। अब विशेष राज्य के दर्जे की मांग नहीं करने का ऐलान कर दिया है। जाहिर है जदयू बीजेपी गठबंधन में एक और गांठ खुल गई है। तो लगातार जिस तरह से जदयू और बीजेपी के बीच जाति जनगणना को लेकर के जो मांगे हैं और वो और बढ़ती जा रही है और जो बयान है, बयान का दौर शुरू हो गया है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारी खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारी पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।